नमस्कार दोस्तों, एडवांस लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बीएमएस बैटरी, बीएमएस के साथ एक बैटरी बनाना सिखाऊँगा कि हम लिथियम आयन की जो बैटरी है, ये 2600 mAh की बैटरी दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये 2600 mAh की बैटरी है, ये 2600 mAh की बैटरी है जिससे हम एक बैटरी पैक बनाएंगे और 24 वोल्ट का। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखते रहिए और बने रहिए, हम एक एक चीज़ बारीकी से जानेंगे कि हम इसको किस प्रकार से इसको बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने देखिए दोस्तों, हमने इसको फेविक्विक से चिपका दिया है आराम आपस में, ताकि ये हिले नहीं और बैटरी हमारी बराबर से इस प्रकार से जुड़ी रहे। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हमको क्या करना है, एक पॉजिटिव फिर नेगेटिव, फिर ये पॉजिटिव, फिर ये हमको ध्यान रखना है नेगेटिव का, फिर ये पॉजिटिव ऐसे रहेगी, फिर ये नेगेटिव हमारी इस प्रकार से आ जाएगी, फिर ये पॉजिटिव और ये इस प्रकार से हमारी बैटरी पैक बनेगा। मतलब ऐसे तो हमारे पाँच सेल लगेंगे और इस प्रकार से हमारे जो सेल है वो सेवन लगेंगे। तो ये बैटरी पैक हमारा 24 वोल्ट का तैयार हो जाएगा, जिसके आउटपुट हमारा हमको मिलेगा 25.11 वोल्ट। तो दोस्तों चलो इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, जितने भी इसके ऊपर सोल्डरिंग कर देंगे इस प्रकार से, ताकि जब सोल्डरिंग करेंगे तो हमें दिक्कत ना हो किसी चीज़ की। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम इसको यहाँ इसको यहाँ से पैरेलल जोड़ लेते हैं। पैरेलल जोड़ने के बाद हम नेक्स्ट बताएंगे क्या करना है। तो फ्रेंड्स आप देखिए, हमने शुरू कर दिया इसको बनाना। सबसे पहले हम इसको पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो जोड़ देते हैं, अच्छी तरह से इसको हीट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको जोड़ दिया है, एक पैरेलल में जोड़ दिया है बिल्कुल। अब हम इसको क्या करेंगे, नेक्स्ट जितने भी है एक पैरेलल, एक पैरेलल जोड़ देते हैं, एक नेगेटिव जोड़ देंगे, एक मतलब एक पॉजिटिव जोड़ देंगे, एक नेगेटिव जोड़ देंगे, फिर पॉजिटिव फिर नेगेटिव। मैं जोड़ के अब आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं कि जैसे हमने एक साइड से पूरा इसको पैरेलल कर दिया है, अब हम दूसरी साइड से इसको पैरेलल कर देते हैं। एक एक साइड को सीरीज़ को हमने पैरेलल कर दिया, दूसरी साइड से हम पैरेलल कर देते हैं इसको। तो दोस्तों हमने तैयार कर लिया, देखिए हमने पैरेलल लगा दिया हर एक को और नीचे से भी हम पैरेलल लगा दिया है। अब हम इसके बीच में क्या करेंगे कि एक एक कागज़ लटका देंगे, फंसा देंगे, जिससे ये कि आपस में शॉर्ट नहीं हो। अगर मान लो ये अगर इसकी सीलिंग भी उतरती है तो किसी प्रकार की शॉर्टेज ना हो इसके अंदर ऐसा। तो दोस्तों देख रहे हैं ये हीट सिंक पेपर होता है, ये आपको फ़ैन जो रिपेयर करते हैं उनके पास मिल जाएगा, ये अच्छी क्वालिटी का है, जिससे क्या है कि इसके अंदर हीटिंग जो होगी आपस में एब्जॉर्ब हो जाएंगे। जब अगर चार्जिंग जैसे करेंगे इसको हम इस प्रकार से इसमें लगा देते हैं हर एक को, ठीक है, इसके अंदर भी हम लगा देते हैं। दोस्तों देखिए ये लास्ट में हमने इसमें भी लगा देते हैं। इस प्रकार से हमने क्या इसको पैक कर दिया है और इसके नीचे भी हमने इसी तरह के पैरेलल कर दिए हैं। इसको मैं हम आप इसको अच्छी तरह से बांध देते हैं, फिर आपको कनेक्शन के बारे में बताते हैं।
तो दोस्तों आप देखिए हमने इसको टेप से बाँध दिया है। आप इस प्रकार इधर भी देख सकते हैं, इस प्रकार भी हमने यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया है और इस प्रकार के इधर भी हमने सोल्डरिंग कर दिया है। तो दोस्तों अब इसको हम कनेक्शन करेंगे उस प्रकार से कि हमारा जो ये अच्छी तरह वर्क कर सके और हमको 24 वोल्ट इसमें से प्राप्त हो सके। तो देखिए अब क्या करेंगे दोस्तों, ये हमारा पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है तो इस पॉजिटिव को हम यहाँ से इससे जोड़ देंगे, यहाँ से ऐसे जोड़ देंगे। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको इधर जोड़ देंगे, फिर यहाँ से इसको यहाँ से इस पे जोड़ेंगे, फिर यहाँ से इसको हम इस पे जोड़ेंगे, फिर यहाँ यहाँ से इसको इस पे जोड़ेंगे और यहाँ से इसको इस पे जोड़ेंगे। तो दोस्तों ये हमारा जो है ये इस प्रकार से हमारा सीरीज़ काउंट हो जाएगी। हम मतलब पैरेलल लगा रखे हैं अभी ये सीरीज़ में। जैसे आप फिर देखिए ये हमारा पॉजिटिव है, ठीक है, ये पॉजिटिव यहाँ से आया, यहाँ हमने इसको जोड़ दिया, ये प्लस और ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव ये जुड़ गए। फिर यहाँ से ये वाला नेगेटिव और ये पॉजिटिव जुड़ जाएगा, फिर यहाँ से ये नेगेटिव ये पॉजिटिव जुड़ जाएगा, फिर ये नेगेटिव ये पॉजिटिव से जुड़ जाएगा, फिर ये नेगेटिव पॉजिटिव से जुड़ जाएगा, फिर यहाँ से इसमें जुड़ जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, देखिए जैसे हमने इस प्रकार से दिखाना चाहूँगा आपको, ये हमारा पॉजिटिव हो गया, यहाँ से घूम के आया, फिर यहाँ से इस प्रकार से ये घूमा, ठीक है दोस्तों। फिर यहाँ से इसको सेल हमने जोड़ा इधर से, फिर इधर से यहाँ पर जोड़ दिया, फिर यहाँ से ऐसे गया, फिर यहाँ पर हमने जोड़ दिया, फिर इस प्रकार से इधर जोड़ दिया, फिर यहाँ से इसमें जोड़ा है, फिर यहाँ से इधर आया, फिर इधर से इधर जोड़ दिया। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से इधर जोड़ा, फिर ये खाली, फिर इधर से इधर जोड़ा, फिर खाली, फिर इधर से इधर जोड़ दिया। जहाँ पर ये खाली, जैसे यहाँ पर ये खाली है तो उस साइड से हमने यहाँ से इधर जोड़ दिया, फिर ये पर खाली है, यहाँ से इधर जोड़ दिया। तो दोस्तों ये हमारा बैटरी पैक तैयार हो गया है। अब इसमें हम बीएमएस कार्ड फिट करेंगे। मतलब बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम होता है वो, इसको एक तो ओवर चार्ज नहीं होने देगा, मतलब जैसे अगर एक होती चार्ज होता है होते होते चलता ही जाता है, फिर बाद में वो बैटरी मतलब ख़राब हो सकती है। और एक होती ओवर डिस्चार्ज। ओवर डिस्चार्ज का मतलब ये होता है दोस्तों, जैसे इसमें दे दिया आप थ्री पॉइंट सेवन है, three point three point voltage तक आते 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 ऑटोमेटिक बीएमएस कार्ड इसको बंद कर देगा। इसमें स्टोरेज बाकी रखेगा ताकि ये दोबारा रिचार्ज जल्दी हो सके, दोबारा चार्ज जल्दी हो सके। इसके अंदर कुछ चार्ज जल्दी बचा रहेगा तो हमारी बैटरी जो है बैकअप में आ जाएगी और जल्दी चार्ज हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा बीएमएस कार्ड है। अब इसको हम फिट करेंगे। इसको फिट करने का तरीका एक ऐसा है कि जैसे ये हमने इसको यहाँ प्रकार से इसमें लगा दिया, इस प्रकार से ये इसमें फिट हो जाएगा। ये देखिए, ये इसमें फिट हो चुका है। तो हम इसके देखिए plus one two three four five six, तो प्लस का सबसे पहले हमारा जो ये दो तार होगा प्लस का, ये सबसे पहले हमारा क्या करेंगे, हम इसको वन में लगाएंगे। जैसे ये बैटरी है तो हमारा ये पॉजिटिव होगा यहाँ से आउट, और हम इसको यहाँ पर जो है इस प्रकार से इसमें सोल्डर कर देंगे। देखिए तार है, देखिए हमने ये पॉजिटिव पे यहाँ लगा दिया, दूसरा तार हमारा ये पॉजिटिव सेल आ रहा है ये इस प्रकार से इधर, तो हम ये दूसरा जो सेल है, ये दूसरा जो पॉजिटिव तार है हम इसमें इस प्रकार से इधर लगा देते हैं।
ये देखिए लग गया, एक हमारा पॉजिटिव इधर लग गया, एक इधर लग गया दूसरे नंबर का। अब हम तीसरे नंबर का इसके वायर लेते हैं। देखिए हम इस प्रकार से इधर लगा देंगे, इस प्रकार से इधर लगा दिया। मतलब आप दोबारा देखिए, ये पॉजिटिव इधर लगा दिया जहाँ से हम पॉजिटिव आउट करेंगे। फिर नेक्स्ट जो है ये 3.7 वोल्ट यहाँ पर आएगा हमारा। फिर उसके बाद 3.7 के बाद हमारा आता है चार चार वोल्ट के करीब इधर आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, हम पॉजिटिव पॉजिटिव में लगाएँगे। अब तीसरा जो हमारा तार होगा ये चौथा तार, तो चौथा तार हम यहाँ से लेंगे इसको। चौथा तार को हम लगाएँगे इस प्रकार से इस पॉजिटिव के ऊपर, इस पॉजिटिव के ऊपर हम लगा देते हैं। ये पॉजिटिव इस पर लगा दिया। और अब जो है हमारा पांचवा तार जो होगा, पांचवा तार हम लगाएँगे इस पॉजिटिव के ऊपर। ये पॉजिटिव टर्मिनल जो है इसके ऊपर लगाएँगे। बार बार थोड़ा अप डाउन अप डाउन करना पड़ रहा है, लेकिन आसानी से इसको समझ सकते हैं। हम इस पॉजिटिव इसको चिपका देते हैं, सोल्डर कर देते हैं। इस पर लगा दिया है पांचवा तार। और हम अब छठा तार लगाएँगे। छठा के पांचवा लगा दिया, छठ हाँ, अब छठा तार लगाएँगे हम। अब ये देखिए इधर लग रहा है, फिर सेकंड जो होगा वो इधर आएगा वापस, इस पॉजिटिव इस प्रकार से आएगा, इस प्रकार से यहाँ पॉजिटिव आ गया। देखिए दोस्तों, ठीक है। अब जो सातवां तार है वो हम इस लास्ट वाले पॉजिटिव पे इस पे जोड़ देंगे, इस पे। ठीक है फ्रेंड्स, ये इस प्रकार से ऐसे हमने जोड़ दिया। दोस्तों अब क्या करेंगे हम, अब इसके अंदर हम टर्मिनल लगाएँगे नेगेटिव और पॉजिटिव के। इसके अंदर नेगेटिव और पॉजिटिव के टर्मिनल लगा देंगे इसके अंदर। वो है, ये है हमारा बैटरी माइनस का, मतलब बैटरी से जो तार आएगा वो इधर आएगा। तो हम डायरेक्ट माइनस सबको पकड़ते हैं, इसका माइनस जो है वो ये है। तो दोस्तों सबसे पहले जो माइनस का तार है हम माइनस के अंदर माइनस पे जोड़ देते हैं, माइनस का माइनस पे। देखिए माइनस को माइनस पे जोड़ दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये माइनस का माइनस पे जोड़ दिया। अब हम जो ये प्लस का जो एक नंबर का जो तार है, ये वाला प्लस, यहाँ से जो एक नंबर जो तार है, हमने जो प्लस जोड़ा था, ये एक नंबर यहाँ से वायर जोड़ा था, उसमें हम इसको पॉजिटिव ले लेते हैं। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, जो प्लस वाला तार है प्लस में जोड़ देते हैं यहाँ पर, जहाँ पर हमारा एक नंबर वायर लगा हुआ था। दोस्तों तो दोस्तों देखिए हमने प्लस का तार इधर जोड़ दिया, जो एक नंबर तार था जो हमने प्लस का लिखा था, फिर दो नंबर नीचे लगा, तीन नंबर ऊपर, फिर चौथा नीचे, पांचवा ऊपर, फिर छठा नीचे, सातवां ऊपर। तो अब क्या करेंगे, ये जो तार है ये हम बीएमएस जो हैगा बीएमएस के इधर लगा देंगे इसके ऊपर। देखिए बने हुए हैं ट्रायंगल, ये मॉसफेट लगे हुए हैं इसके अंदर। कैसे ये क्या करते हैं, अपने आप ही ओवर चार्जिंग डिस्चार्ज को अपने आप ही ये अप डाउन घटाते रहेंगे और चार्ज करते रहेंगे। करेंगे हम बैटरी का जो जो ये बीएमएस कार्ड का आउटपुट है जो हमारा चार्जिंग में लगेगा और जो हमारी गाड़ी को चलाएगा, साइकिल को चलाएगा, वो हम इधर इसको ऐसे जोड़ देते हैं इसके साथ।
ये इस प्रकार से हम इसमें जोड़ देंगे फ्रेंड्स। ये जोड़ दिया। अब देखिए, ये बैटरी से आ रहा है नेगेटिव तार और ये हमारा अलग अलग इसमें लग गया है अलग पॉइंट लगा दिया है और ये हमारा जो है हमारा मेन पॉजिटिव तार जो हमारा इससे आ रहा है। जो हमारा फ़र्स्ट ये वायर लगा था इसका वीएमएस का, उसके वहाँ से आ रहा है, फिर सेकंड नीचे, थर्ड ऊपर, फिर फोर्थ नीचे, फिफ्थ ऊपर, सेवन्थ नीचे, इस तरह का हमारा हमने जोड़ दिया है। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से हमको वायरिंग को पूरा साइकिल के बारे में बताएँगे किस प्रकार से चार्जिंग सिस्टम वगैरह होता है। ये हमारा बीएमएस कार्ड हमने लगा के दिखा दिया है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसको फिट करके दिखाएँगे इसको ऐसे। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।